नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand विधानसभा का स्थापना दिवस समारोह शहीद जवानों और उत्कृष्ट खिलाड़ियों के नाम रहेगा। Jharkhand विधानसभा का तेईसवां स्थापना दिवस बुधवार को मनाया जाएगा। समारोह का उद्घाटन राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन करेंगे। वहीं मुख्य अतिथि के रूप में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मौजूदगी रहेगी। समारोह देश की सीमा की रक्षा में शहीद जवानों और उत्कृष्ट खेल प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को समर्पित रहेगा। वहीं मनिका के कांग्रेस विधायक रामचंद्र सिंह को वर्ष 2023 के लिए Jharkhand विधानसभा का उत्कृष्ट विधायक चयनित किया गया है। उन्हें विधानसभा का स्थापना दिवस पर भगवान बिरसा मुंडा उत्कृष्ट विधायक पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। बता दें, विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो समारोह में स्वागत भाषण देंगे। विधानसभा के चयनित छह उत्कृष्ट पदाधिकारी कर्मचारी को स्वर्गीय कपिलेश्वर प्रसाद पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। इनमें संयुक्त सचिव मिथिलेश कुमार मिश्रा, अवर सचिव विष्णु पासवान, प्रशाखा पदाधिकारी नीलेश कुमार सिंह व नियाज अहमद, वरीय सचिवालय सहायक तापस कुमार यादव और अनुसेवक माइकल लकड़ा शामिल हैं। स्थापना दिवस समारोह के सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन गुरुवार को किया जाएगा। पार्श्व गायक जावेद अली, हास्य कलाकार रविंद्र जौनी, गजल गायक कुमार सत्यम इस शाम को यादगार बनाएंगे। बेटे को डॉक्टर से दिखाने बोकारो पहुंचे Cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपनी पत्नी कल्पना सोरेन व बड़े बेटे के साथ सोमवार को बोकारो पहुंचे। सीएम लगभग चार घंटे तक बोकारो शहर में रहे। करीब साढ़े सात बजे बोकारो से वे सड़क मार्ग से Ranchi लौट गए। बता दें, मुख्यमंत्री यहां अपने पारिवारिक चिकित्सक डॉक्टर ए के सिन्हा के यहां आए थे। साढ़े तीन बजे से करीब साढ़े सात बजे तक वे वहां रहे। सीएम यहां अपने बेटे की दंत चिकित्सा के लिए आए थे। चिकित्सक से परामर्श भी लिए। खास बात यह रही कि सीएम ने इस दौरान झामुमो कार्यकर्ताओं व मीडिया से दूरी बनाए रखी। वहीं गार्ड ऑफ ऑनर भी नहीं लिया। सीएम हेलीकॉप्टर से बोकारो पहुंचे थे। चिकित्सीय जांच में देरी हो जाने के कारण वे सड़क मार्ग से कोऑपरेटिव कॉलोनी से Ranchi गए। पूर्वी सिंहभूम में करंट लगने से पांच हाथियों की मौत। Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम स्थित मूसाबनी वन क्षेत्र के बेनासोल ऊपरबांधा पोटास जंगल में तैंतीस हजार वोल्ट की चपेट में आने से पांच हाथियों की मौत हो गई। बता दें, हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड के माइंस के लिए हाई टेंशन तार गया था, जिसकी चपेट में आने से हादसा हुई है। बताया जा रहा है कि सोमवार रात से ही करीब बारह हाथियों के झुंड जंगल में घूम रहे थे, जहां पांच हाथियों की करंट लगने से मौत हो गई। मरने वाले हाथियों में तीन हाथी के बच्चे व दो वयस्क हाथी शामिल हैं। घटना ऊपर बांधा जंगल के पास की है। हाथियों की मौत की सूचना मिलने पर ग्रामीणों ने इसकी जानकारी मूसाबनी वन विभाग को दी है। वन विभाग के ranger Digvijay Singh, H C L I C C के अधिकारी भी घटनास्थल पर पहुंच गए हैं।
केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव Ranchi पहुंचे। उड़ीसा से दिल्ली जाने के दौरान रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव Ranchi रेलवे स्टेशन पहुंचे, जहां भाजपा कार्यकर्ता और Ranchi मंडल के सभी रेल अधिकारी मौजूद रहे। रेल मंत्री के Ranchi स्टेशन पहुंचने के बाद Ranchi के सांसद संजय सेठ, विधायक समरी लाल, विधायक नवीन जायसवाल, जिला अध्यक्ष सहित भाजपा के कई वरिष्ठ नेता स्टेशन पर रेल मंत्री का फूल माला पहनाकर स्वागत किया। Ranchi स्टेशन पर देश के रेल मंत्री ने कहा है कि Jharkhand में रेलवे के विकास के लिए तैंतालीस हज़ार दो सौ ग्यारह करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। इस दौरान उन्होंने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि कांग्रेस के कार्यकाल में प्रति वर्ष रेलवे पर मात्र पैंतीस हजार करोड़ रुपए खर्च किए जाते थे, लेकिन अब बीजेपी सरकार में रेलवे पर दो लाख पैंतीस हजार करोड़ खर्च किए जाते हैं। रिम्स में थर्ड ग्रेड टेक्नीशियन के लिए जेएसएससी को नहीं मिला योग्य अभ्यर्थी। कर्मचारियों और टेक्निकल स्टाफ की कमी से जूझ रहा राज्य का सबसे बड़ा हॉस्पिटल राजेंद्र आयुर्विज्ञान संस्थान यानी रिम्स के लिए बुरी खबर है। बता दें, काफ़ी जद्दोजहद के बाद तृतीय श्रेणी के रिक्त पड़े चौंसठ पदों पर सिर्फ सोलह अभ्यर्थी का ही चयन हो पाया है। पिछले साल नवंबर महीने में विज्ञापन Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा निकाली गई थी। नियमित एवं बैकलॉग रिक्तियों के तहत निकाली गई इस विज्ञापन के जरिए आवेदन मांगे गए थे। आवेदन प्रक्रिया पूरी होने के बाद 12 मई को सीबीटी कंप्यूटर आधारित परीक्षा आयोग के द्वारा आयोजित की गई थी। आयोग ने इस परीक्षा के आधार पर 23 और 24 अगस्त को कुल अठासी अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्र जांच के लिए आयोग ने बुलाया था, जिसके बाद 21 नवंबर मंगलवार को सूचना प्रकाशित कर तेरह अतिरिक्त अभ्यर्थियों को 7 दिसंबर को प्रमाण पत्र जांच के लिए बुलाया गया है। साहिबगंज एसपी से होगी पूछताछ, Ranchi पुलिस के भी कई अफसर ईडी रडार पर। Ranchi के पूर्व ग्रामीण एसपी और वर्तमान साहिबगंज एसपी नौशाद आलम से ईडी के Ranchi जोनल ऑफिस में बुधवार को पूछताछ होगी। ईडी ने अवैध खनन से जुड़े ईसीआरआई में ही नौशाद आलम को नोटिस कर पूछताछ के लिए तलब किया था। नौशाद आलम को बुधवार को ग्यारह बजे तक Ranchi जोनल ऑफिस में उपस्थित का समय दिया गया है। ईडी अधिकारियों के मुताबिक नौशाद आलम के कहने पर Ranchi पुलिस के सार्जेंट रैंक के अफसर ने विजय हांसदा के फ्लाइट का टिकट कराया था। ईडी को फ्लाइट टिकट व्हाट्सएप पर भेजे जाने से जुड़े चैट मिला था। इस मामले में ईडी Ranchi पुलिस के एक सार्जेंट रैंक के अफसर से पूछताछ कर चुकी है। लोकसभा चुनाव को लेकर जेएमएम ने बनाई रणनीति। राज्य सरकार की उपलब्धि को जनता के बीच ले जाने के संकल्प के साथ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने लोकसभा चुनाव की तैयारी शुरू कर दी है। मंगलवार को Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष और Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने पार्टी के पदाधिकारियों के साथ ऑनलाइन संवाद किया।
इस दौरान मुख्यमंत्री ने न केवल आने वाले समय में होने वाले चुनाव को लेकर पार्टी पदाधिकारियों को जनता के बीच जाने का आह्वान किया, बल्कि सरकार के द्वारा चलाई जा रही 100 से अधिक योजना का लाभ जनता तक पहुंचाने में सरकार को सहयोग करने की अपील की है। करीब ढाई घंटे तक चले इस ऑनलाइन संवाद में पूरे राज्य भर के पार्टी पदाधिकारी से लेकर खास कार्यकर्ता जुड़े थे। इस दौरान पार्टी पदाधिकारी और कार्यकर्ता ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के कई सुझाव भी दिए हैं। हज कमेटी के बैठक में इरफान अंसारी ने दिया भरोसा। Jharkhand हज हाउस Ranchi में हज कमेटी की बैठक मंगलवार को हुई, जिसमें हज हाउस कमेटी के सभी सदस्य और अध्यक्ष के साथ साथ मंत्री आलमगीर आलम भी मौजूद रहे। इस दौरान हज हाउस कमेटी के अध्यक्ष सह कांग्रेस के विधायक इरफान अंसारी ने बैठक में विभिन्न मुद्दों और समस्याओं पर विचार विमर्श किया। साथ ही आने वाले दिनों में हज हाउस को कैसे बेहतर बनाया जाए, इसको लेकर चर्चा भी की गई। इस मौके पर हज कमेटी के अध्यक्ष सह जामताड़ा विधायक इरफान अंसारी ने कहा है कि पिछले तीन वर्षों से वह हज कमेटी के अध्यक्ष हैं। उन्हें जो ज़िम्मेदारी मिली उसे उन्होंने निभाने का प्रयास किया। विधायक ने कहा है कि तीन साल का कार्यकाल भले ही समाप्त होने वाला है, लेकिन आने वाले दिनों में वह हज हाउस के कल्याण के लिए सरकार के समक्ष आवाज़ उठाते रहेंगे। किसने की धार्मिक स्थल पर तोड़फोड़, पाँच दिन बाद भी आरोपी गिरफ्त से दूर। मांडर थाना क्षेत्र में हुए धार्मिक स्थलों में तोड़फोड़ के पीछे किन आपराधिक तत्वों का हाथ है, इसका पता लगाने के लिए पुलिस लगातार प्रयास कर रही है, लेकिन लाख प्रयास के बावजूद पुलिस को अब तक कोई सफलता हाथ नहीं लगी। जिन धार्मिक स्थलों के प्रतिमाओं को क्षतिग्रस्त किया गया था, उसके आसपास कोई सीसीटीवी कैमरा नहीं लगा हुआ है। गाँव में एक जगह सीसीटीवी कैमरा लगा भी हुआ है, लेकिन उसका फुटेज पुलिस के किसी काम नहीं आया। इस केस में पुलिस पूरी तरह से ह्यूमन इंटेलिजेंस पर ही आश्रित है। बता दें, Ranchi रेंज के डीआईजी अनूप बिरथरे ने बताया कि 16 नवंबर की रात धार्मिक स्थल में तोड़फोड़ की गई थी, जिसके बाद ग्रामीण आक्रोशित हो गए थे और उन्होंने सड़क पर उतरकर प्रदर्शन भी किया था। Jharkhand विधानसभा का शीतकालीन सत्र 15 दिसंबर से चलने की संभावना। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र को लेकर तैयारी शुरू कर दी गई है। जानकारी के मुताबिक 15 दिसंबर से 22 दिसंबर 2023 तक शीतकालीन सत्र चलने की संभावना है। 22 नवंबर को होने वाली कैबिनेट की बैठक में शीतकालीन सत्र को लेकर निर्णय होने की संभावना है। शीतकालीन सत्र के दौरान सरकार के द्वारा जहाँ सदन में अनुपूरक बजट लाने की तैयारी की जा रही है, वहीं राज्यपाल के द्वारा पूर्व में लौटाए गए बिल को सदन के पटल पर लाए जाने की संभावना है। सत्र के दौरान सदन में सरकार विधेयक भी लाने की तैयारी में है। इसके अलावा ध्यानाकर्षण, प्रश्नकाल जैसे प्रावधान इस बार भी होंगे, जिसके ज़रिए सदन में सरकार से सवाल किए जाएँगे। बता दें, पिछले साल शीतकालीन सत्र उन्नीस दिसंबर से 23 दिसंबर तक आहूत किया गया था।
बाबूलाल मरांडी ने Hemant सरकार पर लिखी कविता। Jharkhand भाजपा के अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने Hemant सोरेन पर सोशल मीडिया हैंडल एक्स के माध्यम से हमला बोलते हुए कविता पोस्ट किया है। बाबूलाल मरांडी ने अपने सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर यह लिखा है कि अपराधियों का एतबार है, लेकिन जनता बोले भ्रष्टाचारी Hemant सरकार है कि टाइटल से इसे पोस्ट किया है। आपको बता दें कि भाजपा और भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी Hemant सरकार पर लगातार हमलावर रहते हैं। राज्य के बिगड़ी कानून व्यवस्था साथ ही जिस तरीके से जमीन को लेकर के विवाद और खनन घोटाले में फंसे सरकार के लोग ईडी जांच की जद में हैं, उसे लेकर बाबूलाल मरांडी लगातार Hemant सरकार पर हमला बोलते रहते हैं। इससे पहले भी कई बार Hemant को लेकर उन्होंने यह कहा है कि अगर जो लोग दोषी उनको बचाने की कोशिश Hemant करेंगे तो जेल का एक सेल आपके लगातार इंतजार कर रहा है। Ranchi के भगवान जगन्नाथ मंदिर परिसर में चोरी। राजधानी Ranchi में धार्मिक स्थल असामाजिक तत्वों के निशाने पर हैं। इस बार चोरों ने भगवान जगन्नाथ मंदिर को निशाना बनाया है। बता दें, Jharkhand के प्रसिद्ध जगन्नाथ मंदिर में चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया। मंदिर परिसर में स्थित पुजारी के कमरे को अज्ञात चोरों ने निशाना बनाया है। जगन्नाथ मंदिर परिसर के भीतर ही पुजारी का कमरा बना हुआ है। सोमवार की देर रात मंदिर परिसर स्थित पुजारी के कमरे से बीस हजार रुपये नकद, कई पेन ड्राइव, मंदिर के सजावट के सामान और साउंड सिस्टम को गायब कर दिया गया है। लोकसभा चुनाव 2024 पर कांग्रेस ने कहा, सीट बंटवारे को लेकर नहीं होगा विवाद। 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर इंडिया गठबंधन में सीटों के बंटवारे को लेकर चर्चा शुरू हो गई है। Jharkhand में 12 लोकसभा सीट है। ऐसे में सभी पार्टियां चाहती है कि उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा सीट पर लड़ने का मौका मिले। इस मामले में कांग्रेस ने बेहद संतुलित बयान दिया है। Jharkhand कांग्रेस का कहना है कि सीटों के बंटवारे में किसी भी तरह की परेशानी नहीं होगी। बता दें, राजद के प्रदेश अध्यक्ष संजय सिंह यादव और मंत्री सत्यानंद भोक्ता द्वारा राज्य की चार लोकसभा सीट पर राजद की दावेदारी वाले बयान के बाद Jharkhand कांग्रेस ने संतुलित बयान दिया है। इससे पहले झामुमो ने राजद के प्रदेश अध्यक्ष और मंत्री के बयान पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा था कि दूसरे और तीसरे दर्जे के नेताओं के बयान पर ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। जाहिर है कि झामुमो के केंद्रीय प्रवक्ता के इस बयान से राजद के प्रदेश स्तरीय नेताओं में नाराजगी के बाद कांग्रेस ने संतुलित बयान देकर मामले को सामान्य करने की कोशिश की है। पलामू में कलश यात्रा के दौरान घंटों जाम में फंसी रही कई एम्बुलेंस। पलामू के स्थानीय बैरिया हाउसिंग कॉलोनी मैदान में आयोजित लक्ष्मी नारायण महायज्ञ सह भागवत कथा पाठ को लेकर निकाली गई कलश यात्रा के दौरान जाम को लेकर मरीज के साथ साथ आम यात्री हलकान रहे। कलश यात्रा को लेकर पुलिस ने छामुहान, दो number town, ITO road, Redma चौक और बैरिया चौक पर बैरिकेडिंग लगा रखी थी। इस कारण छामुहान से रेडमा मुख्य सड़क पर वाहनों की आवाजाही बंद रही। छामुहान से Ranchi की ओर रेडमा के रास्ते जाने वाले सभी वाहनों को तिनकोनिया, सदीक मंजिक चौक, बेलवा टिक्का चौक, दो नंबर टाउन होकर Ranchi रोड की ओर जाना पड़ा।
Cm Hemant के विधानसभा क्षेत्र में अज्ञात बीमारी से सात बच्चों की मौत। गोड्डा जिले के सुंदर पहाड़ी प्रखंड की बड़ा सिंदरी पंचायत के जोलो, बैरागो, सारमी, सिदलेर, तिलिया पहाड़, डांडो आदि गांव में अज्ञात बीमारी की चपेट में आकर 10 वर्ष से कम उम्र के बच्चों की मौत हो रही है। जोलो और बैरागो गांव में पिछले 14 नवंबर से 21 नवंबर तक पाँच बच्चों की मौत हो गई। वहीं डांडो और सारमी में भी एक एक बच्चे की मौत अज्ञात बीमारी से हो गई है। विश्व आदिवासी अखिल एभोन संगठन के संजय किस्कू ने मंगलवार की शाम जिला प्रशासन को इसकी जानकारी तो दे दी। वहीं शाम को ही जिला प्रशासन की ओर से आनन फानन में टीम गठित कर प्रभावित गांव में कैंप लगाने का निर्देश दिया गया है। इस संबंध में प्रभारी सिविल सर्जन की ओर से सुंदर पहाड़ी के प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी को तत्काल प्रभावित गांव में जाकर सभी बीमार बच्चों की जांच करने का आदेश दिया गया है। Cm Hemant ने नेताओं कार्यकर्ताओं संग की बैठक। Cm Hemant सोरेन ने मंगलवार को पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं के साथ ऑनलाइन बैठक की। इस दौरान में मुख्यमंत्री ने नेताओं को कई चुनावी टिप्स दिए। वहीं सीएम ने कहा है कि राज्य सरकार आम जनता के हर सुख दुख में साथ रही है, लेकिन भाजपा कभी ईडी तो कभी कुछ का बहाना बनाकर सरकार को बदनाम करने का काम कर रही है। जामताड़ा में हाथियों ने दादा पोती को कुचला। जामताड़ा के नारायणपुर थाना क्षेत्र के बनखंजो जंगल में सोमवार को दोपहर करीब तीन बजे हाथियों के झुंड ने दादा व उनकी सात साल की पोती को कुचलकर मार डाला। मृतकों में गिरिडीह के अहिल्यापुर थाना क्षेत्र के कोरियाद गांव निवासी पचपन वर्षीय जनाउल अंसारी व सात वर्षीय नाजी शामिल हैं। झुंड में करीब बयालीस हाथी थे। राष्ट्रपति ने बादाम पहाड़ से दो ट्रेनों को हरी झंडी दिखाकर किया रवाना। चक्रधरपुर मंडल से बादाम पहाड़ स्टेशन से मंगलवार को तीन नई ट्रेनों का उद्घाटन करने के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू अपने गृह नगर क्षेत्र बादाम पहाड़ पहुंच गई हैं। यहां राष्ट्रगान से कार्यक्रम का शुभारंभ हुआ। इसके बाद राष्ट्रपति ने बादाम पहाड़ टाटा नगर मेमू को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इसके कुछ देर बाद महामहिम ने दूसरे ट्रेन बादाम पहाड़ राउरकेला साप्ताहिक एक्सप्रेस को भी रवाना किया। मौके पर राष्ट्रपति ने अमृत भारत स्टेशन योजना का भी शिलान्यास किया है। जमीन विवाद में दो पक्ष भिड़े, एक की मौत, दस घायल। कोडरमा जिले के चंदवारा थाना क्षेत्र के थामा में मंगलवार की शाम चार बजे जमीन विवाद में दो पक्षों में जमकर मारपीट हुई। इस मारपीट में एक बुजुर्ग की मौत हो गई। इनकी पहचान पचासी वर्षीय भेखो यादव निवासी थाना के रूप में हुई है। वहीं करीब दस लोग घायल हो गए हैं। घायलों को इलाज के लिए सदर अस्पताल सहित अन्य जगहों पर भर्ती कराया गया है। इनमें से चार लोग गंभीर रूप से घायल हैं। इन्हें Ranchi रेफर किया गया है।
पलामू में कथावाचक देवकीनंदन ठाकुर का भव्य स्वागत। राष्ट्रीय परशुराम सेना द्वारा पलामू के प्रमंडलीय मुख्यालय मेदिनीनगर के हाउसिंग कॉलोनी में आयोजित श्री लक्ष्मी नारायण महायज्ञ सह श्रीमद् भागवत कथा के प्रथम दिवस पर मंगलवार को सुबह कलश यात्रा निकाली गई। इसमें अंतर्राष्ट्रीय भागवत कथावाचक देवकीनंदन ठाकुर भी शामिल हुए। यज्ञ स्थल से कोयल नदी के तट पर हुए कार्यक्रम में वाराणसी से आए पुरोहितों ने पूजा कराई। इसके बाद भागवत लेकर यात्रा की गई। इस दौरान उमड़े भीड़ को देखकर देवकीनंदन ठाकुर काफी प्रसन्न हुए। ओरमांझी के चुट्टूपालू घाटी में भीषण हादसा, तीन की मौत। ओरमांझी के चुट्टूपालू घाटी में भीषण सड़क हादसा हो गया है, जहां चार वाहन एक साथ टकरा गए। मंगलवार सुबह करीब साढ़े नौ बजे इस घटना में एक ट्रेलर, एक ट्रैक्टर और दो कार दुर्घटनाग्रस्त हुए हैं। हादसे में अब तक तीन लोगों की मौत हो गई है। दो मृतक उत्तराखंड में फंसे मजदूर राजेंद्र बेंदिया व सुखराम बेंदिया के चचेरे भाई बताए जा रहे हैं। मरने वालों में ट्रैक्टर का ड्राइवर, ट्रेलर का चालक और खलासी शामिल है।